नमस्कार दोस्तों तो आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम जानेंगे जो शत्रुनाशक है, जो प्रयोग है उसके बारे में, ठीक है। तो दोस्तों, इस यंत्र के द्वारा आप किसी भी जो शत्रु है उसे आप तड़पा तड़पा कर मार सकते हो। तो दोस्तों, यंत्र जो है वह इतना शुद्ध व प्रमाणिक है दोस्तों, यदि साधक जो है नियम पूर्वक धैर्य व साहस से साधना करे तो शत्रु का नाश अवश्य हो जाता है दोस्तों। आप इस यंत्र को, जो यंत्र आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा, इस यंत्र को, ठीक है, इस यंत्र का आपको पूजन करना है और जो मंत्र आपको बताऊंगा उस मंत्र से काला वस्त्र पहनकर काली बेल या नीम के नीचे सोलह सौ मंत्रों का आपको जाप करना है। डेढ़ पहर रात्रि बीतने के पश्चात जाप करना, छत्तीस सौ अथवा एक लाख जाप करने पर विशेष लाभ मिलता है दोस्तों। इसके पश्चात दशांग हवन करना है। हवन में खली, कपासियाँ, करोलियाँ, गुग्गल, उड़द, कु और गुड़ इत्यादि सामग्री का आपको प्रयोग करना है। इसके पश्चात बारह अंगुल का लोहे का खीला लेना है। खीले पर शत्रु का नाम लिखना है। फिर मंत्र बोलते हुए तथा ठोंकते हुए किल को ज़मीन में आपको गाड़ देना है। तो शत्रु का नाश दर्द से तड़पता तड़पता हुआ हो जाएगा दोस्तों। तो मंत्र को ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है। मंत्र है ओम नमो पंचागुली पंचागुली परसरी परसरी माता मंगल वसी करनी लोहमयम दंड मुंदड़ी चौसठ कामड़ विदारणी रण मध्य रावल मध्य भूत मध्य प्रेत मध्य डाकड़ी साकनी मध्य छल छिद्र मध्य दिन रात मध्य जा मुझ ऊपर बुरो कोई करे करावे जड़े जुड़ावे तसु माथे पंचांगली देवी तनो वज्र निघात पड़े। ओम ठम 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 स्वाहा। यह मंत्र है, ठीक है। मंत्र एक बार सुन लीजिएगा। मंत्र है ओम नमो पंचागुली पंचागुली परसरी परसरी माता मंगल वसी करनी लोहमय दंड मोदड़ी चौसठ कामण वेदारणी रण मध्य रावल मध्य भूत मध्य प्रेत मध्य डाकड़ी साकनी मध्य छल छिद्र मध्य दिन रात मध्य जामुझ ऊपर बुरो कोई करे। या तो कर, सॉरी यह नहीं है, जो है ऊपर बुरो कोई करे के बाद है करावे जड़े जुड़ावे तसु माथे पंचागली देवी तनु वज्र निघात पड़े। ओम ठम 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 स्वाहा। यह मंत्र है। तो दोस्तों, इस प्रयोग से अवश्य ही शत्रु का नाश दर्द से तड़प तड़प कर होगा। तो आप इस प्रयोग को करिए और बेवजह के इस प्रयोग का उपयोग आप कभी ना करें। तो वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।